तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग पहले के वीडियो में हमने एकनोमिस के लेक्षर्स कवर किये थें आज हम लोग मिशन इन्रधनुश के बारे में पढ़ेंगे आपको बताता चलों कि मिशन इन्रधनुश जो एक बहुत बड़ी प्राबलम हुई थी ट्रीन बैलेंश शीट का प्राबलम उसी के हिसाब से बनाया गया था यह तो उसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे और यह क्या है इसके उद्देश क्या है इसके बारे में भी थोड़ रeans कर देगा तो बस दो मिनट तीन मिन लएँ सब्श्क झमातुब इसको देख लिजेगा समझ में नहीं आये तो डॉबारा विडिओ को देख लिजेगा वीडियो को कर लिजेगा फिर समय में नाया तो वीडियो को पास कर लिजेगा फिर थोड़े द्वाइब बाथ द करेंगा मुड़ फरेश करके विकोज प्रहाय में मूड़ फरेश बहुत ज़रूरी है बिना मूट फरेश के प्रहाय नहीं होती है तो इंद्रधनुस खीम जो है वह एक्षुली में अगस्त 2-15 को लाउंच किया गया था अगस्ट 2015 में इसको लॉंज किया था ये मोधी ने और ये गौर्णमेंट अफ इंडिया का एक फ्लैक्शिप स्कीम है जिसके तहट जो प्राब्लम होती है तुन बैलेंस शीट की मैंने फिर बताया आपको पहले बताया था कि तुन बैलेंस शीट प्राब्लम बैंकिंग सेक् का एक बहुत बड़ा प्राब्लम है इसमें होता क्या है देखें तीन बैलेंस शीट पर अलग से वडियो में बदा दूंगा बट बेसिकली फिलहाल यहां पर समझ लेजिए कि तीन बैलेंस शीट का मतलब यह होता है कि बैंक का बैलेंस शीट और जो कॉर्पोरेट्स कंपन जिसको लोन दिया गया उनका बैलेंस शीट दोनों के बैलेंस शीट में प्राबलम है तो जो अब दोनों के बैलेंस शीट में प्राबलम होता है उससे ट्वीन बैलेंस शीट प्राबलम कहते हैं तो बैंकिंग सेक्टर का जो ट्वीन बैलेंस शीट प्राबलम है उसको दू यह पाच्वा, यह छट्था और यह सात्वा, साथ स्टेप लाए गए हैं, साथ स्टेप के थुरू हम इसको A to G scheme भी कहते हैं, विकोज यह A से शुरू होता है और G पे खत्म हो जाता है, तो से A to G scheme भी कह जाता है, तो इसके थुरू, twin balance sheet problems को खत्म करने की कोशिश की जा रही है, नाव यह A to G है, वो क्या stand करता है, what does A to G stand for, तो A से होता है appointment, मतलब जो bank में appointment होगी, वो appointment काफी सोच समझ के किया जाएगा, तरीके से किया जाएगा, कोई भी corrupt आदमे का appointment नहीं करना है, और दूसरा एक जो B है, B step, वो क्या है, bank board bureau, मतलब क्या, कि एक bank board bureau के स्थापना की जाएगी, again appointment के लिए ही bank board bureau के स्थापना की जाएगी, मतलब जो appointment होगा, वो करेगा कौन, वो करेगा bank board bureau, इसको short में कहते हैं, की पल भी, bank board bureau, तो bank board bureau ही appointment करेगा, banks में, banks में बहालिया करेगा, again नीचे के post के लिए नहीं, ऊपर के post के लिए, नीचे के post के लिए जैसा की, P.O. के लिए, कलर के लिए, तो IBPS करता ही, आप जानते ही होंगे, अगर आप complete exam की त्यारी करते हैं, तो आप जानते हैं कि IBPS, Institutes of Banking Personal Selection, यह जो है, कलर की या P.O. की बहाली करता है, C stands for Capitalization, मतलब हम banks में और capital डालेंगे, banks में capital क्यों डालेंगे, NPA की problem को solve करना है, तो bank में हमको capital डालना ही होगा, capital नहीं जालेंगे, NPA मरा खतम नहीं होगा, NPA की समस्थे खतम नहीं होगी, या फिर यह कह सकते हैं, जो balance sheet है, वो साफ नहीं होगा, clear नहीं हो पाएगा, Now है de-stressing, de-stress मतलब क्या bank पे दबाव कम देना है, bank को stressless बनाना है, उसके भी बात की गई है, इस seven step scheme में, पांचवा step क्या है, पांचवा step है empowerment, bank को हम empower करेंगे, जो यतने भी PSB होते हैं, public sector banks होते हैं, उसको हम और मजबूत करेंगे, उसको कुछ और power देंगे, तो empowerment की बात भी की जा रही है, इस seven step में से जो पांचवा step है, वो empowerment है, छटा है framework of accountability, मतलब क्या, कि अगर कोई bank में गरबाड़ी हो रही है, कोई corruption का case है, कोई corruption का case है, या फिर कोई और गरबाड़ी हो रही है, तो उस case में accountability किस पे दी जाए, मतलब कि कौन जिम्यवार है उस corruption के लिए, कौन जिम्यवार है उस scam के लिए, वो बताया जाएगा, उसके लिए एक framework बनाई जाएगी, उसके लिए rules regulations बनेगा, कि हाँ किसको जिम्यवार ठहराया जाए, और last है governance reforms, G4 governance reforms, मतलब bank को govern करने के लिए, हम governance पर reforms करेंगे, MD होगा, तो MD के क्या rules and responsibilities होगे, CMD होगा, उसके क्या rules and responsibilities होगे, ये सारे चीज हम governance में देखेंगे, government कैसे PSB को tackle करेगी, ये सब चीज हम लोग इसमें देखेंगे, तो ये साथ step का, एक scheme launch किया गया है, mission in the news, तो इसको थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगे, तो economics के जो questions होते हैं, twin balance rate से सम्मंदित वो solve हो जाएंगे, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर next video में, till then take care,